भाई आपको Unoriginal Content Remove करना है तो भाई मेरे से सीखिए। भाई मैंने भी अपना Unoriginal Content Remove कराया है। भाई वो कैसे कराया है मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ बताऊंगा डिटेल्स के साथ। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल डिटेल्स के साथ। भाई मैंने खुद का अपनी प्रोफाइल पे भी Unoriginal Content आ गया था। मैंने ऐसा क्या करा जिससे कि मेरा Unoriginal Content बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो चुका। भाई बस वीडियो में आप बने रहिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे कि हर एक नई वीडियो की आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। जी हाँ दोस्तों, आपको एक स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ एक पर्दा, Unoriginal Content वॉयलेशन यही लिखा हुआ रहा है ना। आपके भी प्रोफाइल हो या पेज हो, दोनों में से कोई सी भी प्रोफाइल या पेज सेम कंडीशन है भाई। अगर कोई सी पे भी Unoriginal Content लिखा हुआ है तो भाई उसका सोल्यूशन लेकर के आया हूँ, सौ परसेंट सोल्यूशन है भाई। मैंने खुद ने अपनी प्रोफाइल का बिल्कुल ऐसे ही ख़त्म करा जैसा आपको बता रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, वो बता क्या रहा हूँ, सबसे पहले आपको एक काम करना होता है। वो काम क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट काम है भाई वो, कि आपने किसी और का कंटेंट अपनी प्रोफाइल या पेज पे डाल रखा है या डाल दिया है तो भाई उसको सौ परसेंट बोल रहा हूँ डिलीट कर दो, उसको ख़त्म कर दो अपने चैनल पर से। अगर आपने किसी की फ़ोटोज़ या किसी का कुछ उठा करके डाल रखा है उसको भी आप डिलीट कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, उसको भी डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद आपको आगे करना क्या होगा जिससे कि आपका Unoriginal Content Remove हो जाए। भाई उसका एक ऐसा फॉर्मूला है, ऐसा एक तरीका है जो आपका सौ परसेंट Unoriginal Content Remove हो जाएगा। भाई बिल्कुल बोल रहा हूँ रिमूव। भाई मेरी प्रोफाइल पे Unoriginal Content भी हट चुका है और रिमूव भी हो चुका है। भाई मैं आपको साइड में आपको दिखा रहा हूँ, इस तरीके का डॉलर्स का ऑप्शन भी खुल चुका है, इन स्ट्रीम एड्स भी खुल चुका है और भाई मेरे कई टूल्स भी खुल चुके खुल चुके हैं। वो भाई वो कैसे खुले और मैंने क्या करा भाई ऐसा जो मेरे Unoriginal Content ख़त्म हो गया, यही सब मैं आपको बता रहा हूँ। बस आप वीडियो में बने रहिए दोस्तों, वीडियो में बने रहोगे आपको डिटेल्स पता चल जाएगी। मैंने दूसरा जो ट्रिक फॉलो करी वो ट्रिक क्या है, मैंने अपनी प्रोफाइल पे दस से पंद्रह दिन ही बीस दिन लाइव वीडियो डाली। भाई लाइव वीडियो ऐसा डाल दी जैसा मैं खाना खाता हूँ और उसके तुरंत बाद बना दी हो लाइव वीडियो। मैंने Facebook को बताया कि हाय Facebook, ये मेरी आईडी है और मैं इस पे काम करता हूँ, और अपने ऑडियंस को भी बताया। वो बताना कैसा होता है भाई मैं बता दूँ आपको डिटेल्स में। सबसे पहले आपको अपनी लाइव आकर, जैसा आप लाइव ऑन कर दिया, लाइव ऑन करने के बाद आपको अपनी आईडी का नाम लेना होगा, अपने ऑडिशन को बताना होगा, ऑडियंस को बताना होगा कि जैसे कि मेरी आईडी फुरकान राजपूत के नाम से है, तो लाइव आने के बाद कहना हाय मैं फुरकान राजपूत हूँ और मेरी आईडी में ये प्रॉब्लम आ चुकी है तो प्लीज़ सोल्व मी।
इस तरीके से आपको अपने ऑडियंस को बताना। ऑडियंस को बताने के बाद आपको Facebook को भी बताना है। वो कैसे बताओगे? सबसे पहले आप पच्चीस, जैसे आपने Unoriginal content मतलब किसी का और का कंटेंट डिलीट कर दिया, उसके चार दिन बाद आपको लाइव आना, लाइव स्टार्ट, बिल्कुल भाई जैसे आप खाना खाते हो ऐसे आ जाओ। उसके बाद ये हो चुका लाइव आना। अगर फिर भी नहीं हटता भाई, फिर एक आपको रिपोर्ट बनानी है। रिपोर्ट कैसे बनाओगे? जी हाँ दोस्तों, मैं बता रहा हूँ आपको, इसी तरीके से बना दो। और भाई पंद्रह से बीस दिन में Unoriginal content remove, और ऐसा हो भी सकता है भाई अगर आपने चार दिन के बाद जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे करा तो भाई तो चार घंटे भी, चौबीस घंटे भी, बारह घंटे भी लग सकते हैं। Facebook का वर्क जो होता है बहुत जल्दी करता है भाई वर्क, सौ परसेंट बोल रहा हूँ आपका Unoriginal content remove हो जाएगा। मेरा जो Unoriginal content था वो पाँच दिन में हटा था, पाँच दिन में। सिर्फ मैंने तीन दिन वीडियो डाल पाया था और मैंने रिपोर्ट बनाई थी कि हाई Facebook मेरी इस प्रोफाइल में Unoriginal content क्यों लिखा हुआ आ रहा है और ऐसा मैंने क्या कर दिया। तो भाई उसने एक इनबॉक्स का वो होता है हेल्प सेंटर के नीचे, उसमें मैंने चेक करा तो मेरी Unoriginal content इसलिए लिखा हुआ आ रहा था क्योंकि मैंने कंटेंट उठा करके डाल रखा था। भाई अगर आप भी, आपने भी डाल रखा तो भाई उसको डिलीट कर दो। तो भाई वीडियो कैसी लगी प्लीज़ सब्सक्राइब चैनल और भाई आपका प्यार, thank you भाई।